omshanti. 20 फरवरी के शुरू में आप सबका स्वागत है। परमात्मा कहते हैं कि कोई जिज्ञासु आए या ना आए, कोई आपकी बात सुन करके फिर से आए या ना आए, आपने सेवा कर दी बस। तो आगे करें क्या, ये आज के हम वरदान में समझेंगे। श्रीमत प्रमाण सेवा में सन्तुष्टता करें क्या, सन्तुष्टता को महसूस करें कि विशेषता का अनुभव करने वाले सफलतामूर्त भवा। कोई भी सेवा करो, कोई जिज्ञासु आवे या नहीं आवे, लेकिन स्वयं स्वयं से संतुष्ट रहो। हल्कापन, क्यों, क्या, कैसे, कब, किसने, कहाँ, अगर ऐसा न किया होता तो ऐसा होता, ये भी अपने आप को भारी करने वाली बातें हैं। परमात्मा कहने की कोशिश कर रहे हैं। निश्चय रखो कि अगर मैं संतुष्ट हूँ तो मैसेज काम ज़रूर करेगा। अगर मैं संतुष्ट नहीं हूँ तो हम क्या करेंगे, घड़ी घड़ी फ़ोन करेंगे, घड़ी घड़ी डिस्टर्ब होंगे, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछेंगे, बहुत ज़्यादा ओवर रिएक्ट करेंगे, जिससे कि दूसरा व्यक्ति जो होता है वो कभी-कभी रिपेल, कभी-कभी नहीं, मेजॉरिटी टाइम्स रिपेल होता है। तो अगर हम संतुष्ट रहेंगे तो हम निश्चय रखेंगे कि मैसेज मिल चुका है। निश्चय रखो कि अगर मैं संतुष्ट हूँ तो मैसेज काम ज़रूर करेगा, इसमें उदास नहीं हो। स्टूडेंट नहीं बढ़े कोई हर्जा नहीं, लेकिन इसमें एक और कैच है कि हम अपने आप से संतुष्ट हैं कि नहीं हैं, अपने बिहेवियर से, अपनी सोच से, अपने बोल से, हर चीज़ से। हम किसी और के ऊपर ब्लेम नहीं लगा सकते कि उनकी गलती है, उनकी कमज़ोरी है, उनका भाग्य नहीं होगा या उनकी किस्मत अच्छी नहीं है इसलिए नहीं आए वो। नहीं, हमें अपने आप को चेक करना है, लेकिन फिर भी लाइट होते हुए चेक करना है, ओवर क्रिटिकल नहीं। स्टूडेंट नहीं बढ़े कोई हर्जा नहीं, आपके हिसाब किताब में तो जमा हो गया, मतलब कि हमने उनके साथ में परमात्मा का ज्ञान शेयर किया, वो हमारे साथ में जमा हो गया और उन्हों को संदेश मिल गया। अगर स्वयं संतुष्ट हो तो खर्चा सफल हुआ, चाहे मन से मनसा, चाहे वाचा, चाहे कर्मणा, चाहे तन, चाहे मन, चाहे धन, जिससे भी सेवा करी हो सफल हुआ, वो खर्चा सफल हुआ। श्रीमत प्रमाण कार्य किया तो श्रीमत को मानना ये भी सफलता मूर्त बनना है। तो बहुत सारे पहलू हैं, बहुत सारे एंगल्स हैं सेवा करते हुए, ये भी एक महत्वपूर्ण एंगल है। omshanti.